आप भी बैगन के भरते को भून कर नहीं बनाते हैं कि उसके अंदर कीड़े तो नहीं है तब आप एक बार इस रेसिपी से ये बैगन का भरता ज़रू ट्राय करके देखें अगर आपने आज से पहले कोई रेसिपी ट्राय नहीं किये तब भी आप फर्स टाइम में उसे परफेक्ली बना कर दयार कर रहेंगे बैगन का भरता बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पर मीडियम साइज के तो बैगन बैगन को अच्छे से चील कर यूज करेंगे क्योंकि नॉर्मली जब भी हम बैगन का भरता बनाती हैं उसके अंदर जुकल का यूज नहीं करते हैं तो चाहें आप भून कर बनाईए इस रेसिपी से दोनों ही तरीके से हमें बैगन को चील कर ही यूज करना है बैगन को चीलने के बाद अभी इस बैगन को बीच से कट करेंगे और अच्छे से देखकर कट करेंगे कि इसके अंदर कीड़े ना हूँ आप इसे जितना चाहें उतने बाद एक पीसे में कट करके आराम से चैट कर सकते हैं इस रेसिपी में आपको कीड़े का कोई भी टेंचन नहीं रहेगा पूरे बैगन को कट करने के बाद इसे साफ पानी के अंदर डाल देंगे इसे बैगन का यो कलर है वो चेंच नहीं होता है अच्छे से दो लेंगे पूरे बैगन को बैगन को दोने के बाद अब हम इसे डालेंगे एक प्रेशर गुकर के अदर क्योंकि हम ऐसे बोगे चानों है इसी के साफ हम इसमें डालेंगे लगपक दो से तीन कप जितना पानी और हम इसमें डालेंगे डेट छोटा चमच या अपने स्वाद अमसा नमक, आदा छोटी चमच हमदी पाउडर और बस प्रेशर वर के ढगन को लगा कर इसमें कम से कम तीन से चार विसल आने देंगे, अगर आप तेज आज पर लगा रहे तो दो या तीन विसल में भी अच्छे से बॉइल हो जाएगा, जब तक कुकर ठंडा होकर तयार होगा, तब तक हम इसका मसाला बना लेते हैं, इसके लिए कड़ाई में डालेंगे सरसो का तेल, तेल को अच्छा दुआ आने तक गर्म होने देंगे, अब इसमें डालेंगे आदा छोटी चमत चीरा और एक पिंच हीन, इसे के साथ हम इसमें डालेंगे ये बारीक उटा हुआ लेसन और अद्रग, अगर आप लेसन नहीं खाते हैं तो इसे स्टेज पर सिप अद्रग को भून लें, लेसन स्किप कर दें, दो से दीन बारीक कटी हुई हरीमिज डाले इसे भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब इसके अंदर डालेंगे एक मीडियम साइज का प्यास जिसे मैंने इक तम बारीक कट कर लिया है, प्याज को भी मसाले के साथ मिक्स करेंगे और इस प्याज को अच्छे से भूनने देंगे जब तक कि प्याज का कलर जो है वो अच्छे से बॉइल हुई चुके हैं तो इसे अच्छे से मैश कर लेंगे तो आप कभी भी बैगण का भरता बनाने के लिए जरूरी नहीं है कि आप बैगण को भूने आप इस तरीके से भी बैगण का भरता बहुत ही आसानी से बना सकती है बैकन हमारा तयार है और यहां हमारा यह प्याज भी बिल चुका है अब इसके अंदर डालेंगे दो बारी कटे होई टमाटर, आधा चोटी चमच पुना जीरा, आधा चोटी चमच हल्दी पाउडर, एक चमच लाल मिच पाउडर, दो चमच जितना धनिया पाउडर, और डाल एक पिंच जितना गरम मसाला, सभी मसालों को डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे, और इस टमाटर को इसके साथ अच्छा सॉप्ट होनी तक पकने देंगे, अब इस स्टेज पर मैंने इसके अंदर नमक नहीं डाला है, क्योंकि हमने नमक पहले से ही डाला हुआ था, मसाला ज इस बैगन के साथ पूरा जो मसाला है वो अच्छे से मिक्स ना हो जाए, और अगर आप इस सब्जी को और भी ज्यादा डेस्टी बनाना चाहते है तो आप इसे तीन से चार मिर्ट के लिए एकनम धीनी आंच कर अच्छे से ढख कर पकने दें, इससे बैगन के भरते का टेस है, बस सबसे लास में थोड़ा साहरा धनिया और थोड़ा सामीबू का रस डाल कर इसे सर्फ करेंगे, आप इसे अपनी रूटी के साथ या चावल के साथ जिसके भी साथ खाना पसंद करते हैं उसके साथ सर्फ कर सकती है, यकीन माने मेरे खर में तो ये बैगन का भरता सभ को बहुत साथ पसंद आया, तो आप इस एक पार ट्राइ करें और अपने प्यारे प्यारे फीडबेक में साथ जरू शेयर करें क्या आपकी रस्ते प्याप्रो कैसी लगी?